आज की इस वीडियो में हम क्लास 11 में जितने ही बच्चे हैं उन सभी बच्चों के लिए वीडियो रहने वाली है। आज हम केमिस्ट्री की Answer key देखने जा रहे हैं, जो आपका mid term examination चल रहा है। Morning shift की आपकी Answer key रहेगी। बाकी जितने भी बच्चे Evening shift के हैं उनके लिए ऑलरेडी वीडियो बना दी गई है। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना और आप सभी को कमेंट बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा, आप वहां पर से विजिट करके वो वाली वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर आप आंसर देख सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का आपका करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, सेकंड का आंसर रहेगा ए, थर्ड का आंसर रहेगा बी, फोर्थ का आंसर रहेगा बी और फिफ्थ का आंसर रहेगा सी, सिक्स्थ का आंसर रहेगा ए, सेवन्थ का आंसर रहेगा सी, एट्थ का आंसर होगा बी, नाइन्थ का आंसर होगा सी, टेंथ का आंसर होगा सी, इलेवेंथ का आंसर होगा डी, ट्वेल्व का आंसर रहेगा बी, थर्टीन का आंसर रहेगा सी, फोर्टीन का आंसर रहेगा सी, फिफ्टीन का आंसर रहेगा सी, सिक्सटीन का आंसर होगा ए। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर से सेवनटीन का आपका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, एटीन का आपका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर से आपका section C, section B start हो रहा है और यहाँ पर से आपके सारे सारे दो नंबर के क्वेश्चन रहेंगे। आप इन सबके सॉल्यूशन देख सकते हैं, मेरी स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। और इसमें और वाले पार्ट के ग्रुप सिक्सटीन आंसर है ऑक्सीजन फैमिली और उसका सेकंड पार्ट है लिथियम। और बाकी आप आंसर देख सकते हैं सारे के सारे। और यहाँ पर आपको लैम्डा की वैल्यू निकालनी थी, लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी आपकी zero point three six into ten की पावर माइनस टेन मीटर। और यहाँ पर से जो आपका ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है इसका भी आंसर आप यहाँ पर से देख सकते हैं। इसका आंसर आ जाएगा आपका twenty point five six into ten की power three gram of H C L. और यहाँ पर ट्वेंटी फोर में आपका ए का आंसर रहेगा एन is equal to में थ्री और बी का आंसर होगा फोर सबसेल्स। और ट्वेंटी फाइव का आंसर आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पर, आप यहाँ पर से मैच कर सकते हैं अपने आंसर। और यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आपको स्टेप वाइज मार्किंग भी दे रखी है कि अगर आपने इतना स्टेप किया तो फिर आपको कितने नंबर मिलेंगे। और यहाँ पर से आपका सेक्शन सी स्टार्ट हो जाता है, जिसमें से ट्वेंटी सिक्स का आपका आंसर रहेगा। ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये आपको यहाँ पर फॉर्म करना था एक्स ई एफ टू का और ये एस एफ फोर का और यहाँ पर ये एन एस थ्री यानी कि अमोनिया। और इसमें आपका और वाला पार्ट का आंसर होगा एस पी टू ए का और बी का आंसर होगा C O two one eighty degree. और यहाँ पर आपको बॉन्ड ऑर्डर बताना था। और यहाँ पर ट्वेंटी सेवन का आपका आंसर रहेगा ए, बी और सी। ट्वेंटी एट का आंसर आप देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। और यहाँ पर थर्टी का आंसर होगा पहले का टू एस, दूसरे का फोर डी, तीसरे का थ्री पी। सेक्शन डी में आ जाता है, यहाँ पर आप आंसर देख सकते हैं लाइन बाई से। और यहाँ पर आपका thirty two answer, thirty two का जो आंसर रहेगा वो आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। और बाकी अब आपका सेक्शन ई स्टार्ट होता है।
सेक्शन ई में आपको ये सारे के सारे आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे, जिनके सॉल्यूशन आपको मेरी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर से आप लाइन बाय से सारे सारे सॉल्यूशन देख सकते हैं। और यहाँ पर आपका जो लास्ट वाला क्वेश्चन है वेल्डिंग फ्यूल वाला, वो आपका एनसीईआरटी का ही था। अगर आपने उसकी प्रैक्टिस की होगी तो फिर आप उसका आंसर ज़रूर से कर सकते थे। और वो मैंने आपको बताया अभी तक कि आपके पेपर में आएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जब मैंने आपको बताए थे केमिस्ट्री के, तो फिर उसमें भी मैंने आपको बताया था कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो फिर आप ये वाला क्वेश्चन ज़रूर से करके जाना है। और यहाँ पर आपका थर्टी फोर क्वेश्चन स्टार्ट हो गया। यहाँ पर से आप सभी के सॉल्यूशन देख सकते हैं। और आप अपने मार्क्स ज़रूर से शेयर करना कि आपने आपके हिसाब से आपके कितने नंबर बन रहे हैं, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना। और बाकी इसके बाद आपके ये लास्ट क्वेश्चन है। और जितने ही बच्चों ने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया तो फिर आपको डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर से ज्वाइन हो सकते हो, क्योंकि जितनी भी लेटेस्ट अपडेट होती है मैं वहाँ पर आपको प्रोवाइड कर देता हूँ। तो फिर इस वीडियो में इतना ही। बाकी अगर किसी बच्चे को Evening shift के Answer key चाहिए तो फिर आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, या फिर कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी टॉक साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।